सेवेंथ डे की इस idioms and phrases की क्लास में आपका स्वागत है। क्या आपको भी idioms and phrases याद करने में कठिनाई होती है? बिल्कुल होती होगी। याद करते हैं तो भूल भी जाते होंगे। लेकिन English Depo, इस English Depo के चैनल पर हमने idioms and phrases की सीरीज लॉन्च की हुई है, जिसमें आपको पर डे पांच idioms सिखाई जाती हैं और ऐसी अद्भुत Technique से सिखाई जाती हैं कि आप गारंटी है भूल नहीं सकते, you can't forget, ऐसी Technique यूज करते हैं। तो चलते हैं और आज की उन पांच idioms को हम लर्न करते हैं उसी अद्भुत Technique से। Argus eyed. डियर, आर्गस का मतलब है एक राक्षस से। आर्गस नाम का एक राक्षस था जिसकी सौ आंखें हुआ करती थी और सौ आंखें वाला इंसान, आप सोचो ऐसा इंसान जिसकी सौ आंखें होंगी वो तो चारों तरफ देख सकता है, चारों तरफ हर चीजें देख सकता है और हर चीजों को देख करके वो क्या हो सकता है, बहुत केयरफुल हो सकता है, बहुत सतर्क हो सकता है, बहुत चौकन्ना हो सकता है। दो आंखों से कोई चीज हम देख लेते हैं तो इतना सतर्क चौकन्ना रहते हैं। तो अगर कोई इंसान, कोई राक्षस जिसके सौ आंखें होती होंगी, वो कितना चौकन्ना रहता रहा होगा। तो उसी के नाम से बनाई गई आर्गासाइड हम सब के लिए ऐसा कोई भी इंसान जो बहुत ही चौकन्ना रहता हो, बहुत सतर्क रहता हो, एक्सट्रीमली ऑब्जर्वेंट हो, वेरी केयरफुल हो, उसको ही कहा जाता है आर्गस आइड। आपके ऑप्शन में आए एक्सट्रीमली ऑब्जर्वेंट या वेरी केयरफुल, एक्टिव, इन सब वर्डों से हम आर्गस आइड को कंपेयर करते हैं। तो आर्गस आइड उस राक्षस से याद करना जिसकी सौ आंखें थी। अब सौ आंखें होने की वजह से वो बहुत कुछ देख सकता था, बहुत गहराई से, बहुत ही केयरफुल रह सकता था। अब बहुत केयरफुल रह सकता था तो चौकन्ना सतर्क कह ही सकते हैं उसको। ठीक, आगे बढ़ते हैं। जो हमारी नेक्स्ट इडियम है asume airs. एज्यूम का मतलब होता है मान लेना, ठीक, मान लेना, बट एज्यूम को साइड में रखो। एयर्स का मतलब होता है भौकाल, दिखावटी आचरण। एयर्स का मतलब भौकाल यानी दिखावटी आचरण। ऐसा कोई भी इंसान जो बहुत भौकाल बनाता हो, बहुत दिखावा करता हो, तो भौकाल कौन बनाता है? वही ना जो बहुत दिखावा करता है। और भौकाल या दिखावे में इंसान क्या अपने आप को कभी नीचे दिखाने की कोशिश करता है क्या? तो कोई भी इंसान जो एयर्स यानी भौकाल या दिखावटी आचरण को एज्यूम करता हो, मानता हो, दिखाता हो, उस इंसान को ही हम कह सकते हैं कि भैया ये भौकाल दिखा रहा है, यानी श्रेष्ठता का दिखावा कर रहा है। To pretend superiority, to feel superiority, यानी वो है नहीं, बस दिखावा कर रहा है। तो एज्यूम एयर्स, एयर्स से याद रखना है भौकाल, दिखावा करना। तो भौकाल तो वही होता है जो श्रेष्ठ बनने का भौकाल, भौकाल में तो महानता की ही बात होती है ना, भौकाल तो श्रेष्ठता, महानता, तो कोई भी जो श्रेष्ठता को दिखावा करेगा। Pretend superiority, feel superiority. Next idiom है bear the brunt of. Bear the brunt of का मतलब क्या होता है? बियर मतलब सहन करना, बर्न्ट का मतलब होता है जला हुआ, बर्न मतलब जलना, तो बर्न्ट का मतलब जला हुआ है। अब जला हुआ है और उसको सहन कर रहा है, तो आप क्या समझ सकते हो? जला हु-, जला हुआ भाग को सहन करना, जल जाने पर सहन करना कितना कष्टदायक होता है। मैंने फील किया हुआ है, आप भी जरूर फील किए होंगे कभी ना कभी। तो अगर कोई जले हुए भाग को, जली हुई चीज को फील कर रहा है, मतलब सहन कर रहा है, जल गया है और सहन कर रहा है, मतलब वो अपने आघात को, अपनी चोट को सह रहा है, अपनी आघात, अपनी चोट को सह रहा है। इसका मतलब है बियर द मेन शॉक, जो प्रमुख झटका लगा है ना, उसको सहना ही कहा जाता है बर्न्ट ऑफ को बियर करना, यानी जले हुए भाग को सहना, यानी कि मुख्य भाग को सहना, मुख्य आघात को सहना, मुख्य चोट को सहना। आगे है next dear, bring to book. Bring का मतलब है ले जाना, टू बुक का मतलब किताब के पास, किताब के पास ले जाना। आप बताओ, किताबों से बहुत कम लोग दोस्ती रखना चाहते हैं। मैक्सिमम लोगों को किताबों से दूरी बनाए रखना ही अच्छा लगता है आज के समय में। यंग जनरेशन में देखा जाए तो जितनी दोस्ती मोबाइल से है उतना किताबों से नहीं है। और कि-, ऐसी जनरेशन को, ऐसे लोगों को, किसी को भी किताबों के पास ले जाओ, घर वाले कहते हैं ना अक्सर मम्मी पापा कि पढ़ ले, पढ़ ले, पढ़ ले, कहना पड़ता है उनको, यानी उनको लगता है कि यार क्या जब देखो तब पढ़ना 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 करते रहते हैं, सजा के रूप में बिल्कुल उनको लगता है। तो किसी को भी किताबों के पास ले जाने का मतलब होगा दंडित करना, पनिश करना। याद रखोगे। आगे बढ़ते हैं, back stairs influence. Back stairs influence, influence का मतलब प्रभावित करना, बैक स्टेयर्स का मतलब पिछली, बैक मतलब पीछे की, स्टेयर मतलब सीढ़ियों से, पीछे की सीढ़ियों से प्रभावित करना। अच्छा, किसी को प्रभावित करना है तो आगे की, आगे आके प्रभावित करो, तो यह हुआ उचित तरीके से प्रभावित करना। बट अगर आप किसी को पीछे की सीढ़ियों से प्रभावित करोगे, पीछे की सीढ़ियों से आओगे, आगे से नहीं आ रहे हो, पीछे से आ रहे हो, पीछे की सीढ़ियों से पहुंच रहे हो कहीं पे, तो आप वहां पे अनुचित तरीके से घुस रहे हो। अगर पीछे की सीढ़ियों से पीछे के दरवाजे से आया जाए तो क्या होता है? अनुचित दरवाजा, अनुचित हो रहा है ना, अनुचित दरवाजे से घुस रहे हो, अनुचित तरीके से घुस रहे हो, तो अगर हम पीछे की सीढ़ियों से किसी को प्रभावित कर रहे हैं तो इसका मतलब होता है हम कुछ भी कर रहे हैं ना, वो अनुचित तरीके से कर रहे हैं, बाई अनफेयर मीन्स इसको बोलते हैं। डियर, आई होप कि ये idioms आपको याद रहेंगी। देखो मैक्सिमम idioms जितना हो सकता है हमारी इस टेक्निक से उनको हम कवर करने की कोशिश करते हैं, बट आपको भी पता है कि कुछ चीजें याद करनी पड़ती हैं, तो आपको कुछ याद करने हैं और मैक्सिमम नंबर में मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए मैं उनको तोड़ मरोड़ के, उनका पोस्टमार्टम करके, सरल करके आपको लर्न कराए रखूं। तो कुछ आपको याद रखने हैं और मैक्सिमम मैं याद करा दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर। अगर आपको लगा कि चैनल इंपॉर्टेंट है तो प्लीज सब्सक्राइब करके रख लो, बेल आइकन को प्रेस करके रख लो, क्योंकि पर डे फाइव idioms का जो डोज है ना, ये आपको कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में बहुत वैल्यू ऐड कर सकता है। Thank you so much for watching me.